Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर आपका 23, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 23 जो कि हमारा chemistry का पोर्शन है, ठीक है। इसका chemistry का आपका पोर्शन है, हम पढ़ रहे हैं Bsc 2nd semester के लिए, ठीक है। इससे पहले आपके 1 से लेकर 22 तक हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया है, 1 टू 22, ठीक है। जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हमने 1 से लेकर 22 तक आपके डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में, ठीक है। इसको डिस्कस करेंगे, क्या कह रहा है क्वेश्चन में पूछा गया है कि रंजक क्या होते हैं, ठीक है। रंजक या डाइज, डाइज जिनसे कपड़े वपड़े या जो आपके वस्त्र निर्माण फैक्ट्री में जो आपके यूज किए जाते हैं, ठीक है, कपड़ों का रंग किया जाता है, वो आपके डाई होते हैं, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कि जो रंजक हैं आपके क्या होते हैं। दूसरा पूछ रहा है कि निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नीचे आपको कुछ दे रखे हैं, ठीक है, इन पे क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखिए, इनके बारे में लिखना है, ठीक है। नंबर एक क्या है, chromophore, ठीक है। chromophore आपका क्या होता है ये बताना है। दूसरा Auxochrome क्या होता है, Auxochrome क्या होता है। थर्ड है आपका Chromogen, ठीक है, क्या है आपका Chromogen, ये बताना है क्या है। एंड अब आपका तीसरा क्वेश्चन आ जाएगा कि रंग एवं रचना, रंग एवं संरचना के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। तो यहाँ से आपके तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। आ क्या कहता है कि रंजक क्या होते हैं, ठीक है। बा में निम्न पर टिप्पणी लिखिए, तो आपके निम्न दे रखे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, ये तीन आ जाएंगे आपके बा वाले में। और तीसरा आपका क्या आ जाएगा, रंग, रंग एवं संरचना के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। तो इस तरह से आपके तीन क्वेश्चन यहाँ पर बन जाते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि जो आपके डाई होते हैं या रंजक होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, उनको हम पढ़ेंगे। सबसे पहला क्या पूछा था आपसे कि डाई या रंजक आपके क्या होते हैं, ठीक है, डाइज आपके क्या होते हैं। कह रहा है रंगीन पदार्थ, कैसे आपके कलर्ड पदार्थ जो विभिन्न प्रकार के कपड़ों को रंगने में प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। आपके जो रंगीन पदार्थ होते हैं जिनसे विभिन्न प्रकार के कपड़े रंगे जाते हैं या कपड़ों को रंगने में उनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, क्या कहलाते हैं आपके, कह रहा है रंजक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, रंजक कहलाता है, ठीक है। प्रत्येक रंगीन पदार्थ रंजक नहीं होता है, याद रखना कि सभी जितने भी आपके रंगीन पदार्थ होते हैं वो सब आपके डाई नहीं होते हैं, ठीक है, सभी रंजक नहीं होते हैं। रंजक के रूप में कार्य करने के लिए रंगीन पदार्थ में निम्न गुण होने चाहिए। जो भी आपका पदार्थ है वो अगर रंजक के रूप में कार्य करेगा तो उसमें निम्न गुण होने चाहिए। वो कौन कौन से गुण हैं देखते हैं। कह रहा है यह एक उचित रंग का होना चाहिए, इसका जो रंग है वो कैसा होना चाहिए, एक उचित रंग का होना चाहिए, ठीक है, स्पेसिफिक कलर होना चाहिए इसका। दूसरा कह रहा है यह विलयन से कपड़े कपड़ा क्या है आपका यहाँ पर पदार्थ है, ठीक है, तो विलयन से कपड़े पर चिपक जाना चाहिए, ऐसी क्वालिटी होनी चाहिए इसकी कि ये, ये क्या हो, विलयन से सीधे आपके कपड़े, जो कि कपड़ा यहाँ पर पदार्थ का कार्य कर रहा है, उस पर चिपक जाए आसानी से। थर्ड कह रहा है यह प्रकाश द्वारा तथा धोने पर नष्ट या समाप्त नहीं होना चाहिए। ऐसा गुण होना चाहिए कि लाइट से धोने पर ये नष्ट नहीं होना चाहिए, उस पर यानी कि ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। तो ये इसके कुछ गुण होते हैं, ठीक है, किसके, रंजक के या डाई के। तो ये आपके डाई के कुछ गुण हैं जिनको आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा बा में पूछा गया था आपका कि आपका जो है chromophore क्या होता है, ठीक है, बा का आपका पहला, ठीक है, उसमें बा में दे रखा था आपका कि निम्न पर टिप्पणी कीजिए, तो इसमें पहला आपका आ जाता है कि आपका जो chromophore है, ठीक है, chromophore क्या होता है, इस पर आपको टिप्पणी करनी है, इसके बारे में लिखनी है और इसका स्ट्रक्चर बताना है, क्या लिखना है और कौन कौन से इसमें रंजक होते हैं। कह रहा है कार्बनिक पदार्थों का रंग उपस्थित असंतृप्त समूहों के कारण होता है, ठीक है। असंतृप्त यानी कि अनसैचुरेटेड आपके ग्रुप जिनमें डबल बॉन्ड लगा हो, ठीक है, कोई दो एटम के बीच में आपका डबल बॉन्ड लगा हो उन्हें कहते हैं असंतृप्त, ठीक है, कैसे कहते हैं, अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड, ठीक है। जहां डबल बॉन्ड आ जाए किन्हीं दो परमाणु के बीच में तो आपके ऐसे ग्रुप क्या कहलाते हैं, असंतृप्त, असंतृप्त समूहों के कारण होता है। इन्हीं के कारण आपका जो है कार्बनिक पदार्थों का रंग होता है, जिन्हें chromophore कहते हैं। क्या कहते हैं इनको भाई, इन्हीं को हम chromophore कहते हैं, ठीक है। जो आपके ग्रुप होते हैं असंतृप्त, उन्हीं के कारण क्या होता है आपका कलर प्रेजेंट होता है डाई में, और वो क्या कहलाते हैं आपके chromophore कहलाते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो आपका नाइट्रो ग्रुप है, नाइट्रोसो ग्रुप है, एजो ग्रुप है, कार्बोनिल और पॉलीथीन, और एक क्या है आपका पैराक्विनोनाइड, क्या है आपका पैराक्विनोनाइड। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो आपका नाइट्रो ग्रुप है, क्या है नाइट्रो ग्रुप, तो इतना आपका क्या हो जाएगा, ये वाला आपका नाइट्रो ग्रुप हो जाएगा। बच्चा ये क्या हो गया आपका नाइट्रोसो हो गया, और ये क्या हो गया आपका एजो ग्रुप हो गया, ठीक है। और ये इतना वाला ग्रुप आपका क्या हो जाएगा कार्बोनिल ग्रुप, और ये आपका क्या है पॉलीथीन, और लास्ट में आपका क्या रह गया पैराक्विनोनाइड, क्या रह गया ये पैराक्विनोनाइड, ठीक है। तो इन्हीं के कारण जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, कार्बनिक कंपाउंड होते हैं, उनका कलर, कलर वो शो करते हैं, लेकिन और इन्हीं को हम क्या कहते हैं, तो यही हमारे क्या कहलाते हैं सभी chromophore कहलाते हैं, ठीक है। तो ये ग्रुप जो है प्रेजेंट होने चाहिए किसी पदार्थ में, इसी के कारण जो है उस पदार्थ का रंग उस, उसमें प्रेजेंट होता है। तो nitroso, nitro, nitroso, azo, carbonyl, polythene और पैराक्विनोनाइड, ये कुछ आपके जो है chromophore है, ठीक है।
बा में हमसे पूछा था कि आप, आपका जो Auxochrome है, ठीक है, क्या पूछा था, Auxochrome पूछा था बा में। अब हम देखते हैं कि Auxochrome आपका क्या होता है, इसका क्या फंक्शन होता है। कह रहा है कुछ समूह ऐसे होते हैं जो स्वयं तो रंग उत्पन्न करने में असमर्थ होते हैं। अब देखो क्या कह रहा है कि कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जो स्वयं यानी कि उनकी उपस्थिति के कारण रंग उत्पन्न नहीं होता, लेकिन, लेकिन chromophore के साथ ये रंग को और गहरा स्थायी कर देते हैं। लेकिन अगर इनके साथ इनमें से कोई आपका एक chromophore मिला दिया जाए तो उसकी उपस्थिति में क्या करते हैं, आपके Auxochrome की उस रंग को और गहरा स्थायी बना देते हैं, ठीक है, कैसा कर देते हैं, गहरा स्थायी बना देते हैं, ठीक है। इस प्रकार के समूहों को Auxochrome कहते हैं। तो इस प्रकार के समूह आपके Auxochrome कहलाते हैं। जैसे आपका क्या हो गया, OH ग्रुप हो गया, क्या हो गया, एमीन ग्रुप हो गया, क्या हो गया आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो गया, ठीक है। तो ये ग्रुप है कुछ ऐसे, ठीक है। तो इनकी वजह से तो कलर नहीं होता है, ठीक है, इनकी वजह से आपका कलर नहीं होता है, लेकिन इन्हीं को अगर आ-, किसी भी आप क्रोमोसोम chromophore के साथ मिला दो या chromophore के साथ में इनको मिला दो तो क्या होता है, ये रंग को और गहरा स्थायी कर देते हैं। क्या कर देते हैं, गहरा स्थायी कर देते हैं, ठीक है। इस प्रकार के समूहों को Auxochrome कहते हैं। तो ये आपके Auxochrome ग्रुप हैं। क्या है आपका, OH आपका Auxochrome है और आपका NH2 जो है वो भी आपका Auxochrome है और आपका COOH, ये ग्रुप आपके क्या है, Auxochrome है, ठीक है, Auxochrome. इनको क्या करना है, chromophore के साथ मिला दोगे तो ये क्या करेंगे, कलर को और गहरा और स्थायी बना देंगे, ठीक है, इतना याद रहेगा। कह रहा है बेंजीन क्या है, एजोबेंजीन क्या है, एजोबेंजीन एक लाल रंग का पदार्थ है। जो आपका एजोबेंजीन होता है मतलब उसमें क्या होगा, आपका एमीन ग्रुप लगा रहेगा, परंतु रंजक नहीं है, लाल पदार्थ है लेकिन ये डाई की तरह कार्य नहीं करता, ये याद रखना है, ठीक है। किसको, एजोबेंजीन। रंग तो इसका लाल होता है लेकिन ये डाई की तरह कार्य नहीं करता है, किंतु इसका पैराहाइड्रोक्सी व्युत्पन्न एक लाल रंग का रंजक है। लेकिन इसका एक क्या होता है, पैराहाइड्रोक्सी व्युत्पन्न, जो कि इसी से एजोबेंजीन से उत्पन्न किया जाता है, वो क्या करता है, यह लाल रंग का रंजक है। अब ये कैसा बन जाएगा आपका, लाल रंग का रंजक या डाई बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि एजोबेंजीन की, तो ये आपका रहा एजोबेंजीन, ये आपका हो गया एजोबेंजीन, ठीक है। लाल है परंतु रंजक नहीं, ये कैसा आपका रेड तो है लेकिन ये डाई की तरह काम नहीं करता, या खुद में अपने आप में ये डाई नहीं है।
अगर हम बात करें पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन की, क्या है भाई, इतना आपका क्या है एजोबेंजीन है, इसमें क्या लगा हुआ है, पैरा पोजीशन पे आपका OH ग्रुप लगा हुआ है, जो कि हमने क्या पढ़ा था, Auxochrome पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले। तो इसी की वजह से, इसी की वजह से क्या करेगा, ये गहरा लाल रंजक बन जाएगा। क्या बन जाएगा अब, अब ये रंजक की तरह कार्य करेगा या डाई की तरह कार्य करेगा। किसकी उपस्थिति के कारण, ये आपका क्या है Auxochrome, क्या है आपका Auxochrome है, ठीक है। इसकी उपस्थिति के कारण ये किस तरह का व्यवहार करेगा, आप गहरे लाल रंग का व्यवहार करेगा, ठीक है। अब ये रंजक हो जाएगा आपका। थर्ड आपका है Chromogen. क्या है आपका Chromogen की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये भी एक प्रकार का पदार्थ होता है आपका Chromogen, ठीक है। क्या कह रहा है कि chromophore युक्त, क्या chromophore युक्त, यानी कि ऐसा पदार्थ जिसमें आपका chromophore प्रेजेंट हो, यौगिक Chromogen कहलाते हैं। भाई chromophore युक्त यौगिक आपके क्या कहलाते हैं, Chromogen कहलाते हैं, ठीक है। याद रहेगा, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है। कह रहा है नाइट्रोबेंजीन आदि, तो यहाँ पर ये जो आपको NO2 group लगा दिखाई दे रहा है बेंजीन से, ये जो आपका NO2 group है ये क्या है आपका chromophore है। क्या है आपका chromophore. इसी के कारण क्या हो जाएगा, ये जो आपका बेंजीन है, ठीक है, नाइट्रोबेंजीन, ये आपका किसकी तरह कार्य करेगा, ये आपका रंजक की तरह कार्य करेगा। किसकी तरह कार्य करेगा, अब ये आपका क्या हो जाएगा, रंजक हो जाएगा, ठीक है, NO2 group की उपस्थिति के कारण। सामने आपसे पूछा गया था कि रंग एवं संरचना, क्या कलर एंड कॉन्स्टिट्यूशन, जो आपकी डाई है उनका कलर और उनका जो कंपोजिशन होता है, कॉन्स्टिट्यूशन होता है, वो आपसे अब यहाँ पर पूछ रहा है, ठीक है। तो उसको हम जानेंगे कि क्या होता है ये। आप देखो रंग एवं संरचना, कह रहा है कार्बनिक पदार्थ की संरचना तथा उसमें विद्यमान रंग में एक गहरा संबंध है। जो आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है और उसकी जो संरचना है और उसमें जो आपका कलर पाया जाता है, तो उसकी संरचना और उसके रंग में किसके, कार्बनिक कंपाउंड या कार्बनिक यौगिक की संरचना और उसके रंग में, ठीक है, इनमें दोनों में एक गहरा संबंध होता है, दोनों एक दूसरे से संबंधित रहते हैं। कह रहा है इसको समझने के लिए मुख्यतः दो सिद्धांत हैं। इसको समझने के लिए दो सिद्धांत दिए थे, उनको हम पढ़ेंगे, वो कौन से सिद्धांत हैं। नंबर एक है बिट का सिद्धांत। पहला क्या था आपका, बिट का सिद्धांत। याद रहेगा रंग एवं संरचना, डाई के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो डाई के बारे में रंग एवं संरचना के आधार पर पहला क्या है आपका बिट का सिद्धांत है, जो हमें बताता है कि कोई आपका कार्बनिक पदार्थ की संरचना है, उसमें जो आपका रंग उपस्थित है, इन दोनों में संरचना और रंग में क्या होता है, गहरा संबंध होता है, ठीक है। इसको समझने के लिए दो सिद्धांत दिए गए थे, जिसमें पहला आपका आ जाता है क्या, बिट का सिद्धांत। क्या आ जाएगा, बिट का सिद्धांत आ जाएगा। दूसरा है आधुनिक सिद्धांत, ठीक है। तो दो सिद्धांत आपको याद रखना है, बिट का सिद्धांत और आधुनिक सिद्धांत। तो पहले हम बात कर लेते हैं बिट के सिद्धांत की, ठीक है। केवल हमें बिट का सिद्धांत ही पढ़ना है।
तो बिट का सिद्धांत क्या है? बिट नाम का कोई आपका एक वैज्ञानिक रहा होगा, ठीक है, बिट्स थ्योरी। रंजक एक रंगीन यौगिक है, रंजक जो आपके हैं वो कैसे? रंगीन यानी कि कलर्ड कंपाउंड है आपके। कह रहा है जो वस्त्रों के साथ दृढ़तापूर्वक चिपक जाते हैं, वस्त्रों के साथ में क्या होते हैं वो? दृढ़तापूर्वक यानी कि आसानी से छुटते नहीं है, ठीक है, कसकर उनके साथ में बॉन्डिंग हो जाती है इनकी, या दृढ़तापूर्वक क्या, क्या होता है वो कपड़ों से चिपक जाते हैं और साबुन एवं जल के साथ धोने पर भी पृथक या अलग नहीं होते। आप साबुन से धो लो या जल के साथ, लेकिन उन, उनका जो कलर होगा कपड़ों का वो क्या होगा, अलग नहीं होगा, तथा प्रकाश के संपर्क में भी स्थित रहता, स्थिर रहता और इनका लाइट पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। जो हम कपड़े पहनते हैं सामान्यतः ये कलर्ड किए होते हैं डाई से, हम इनको धुलते हैं, पानी में धुलते हैं, प्रकाश धूप में भी हम इनको पहन के निकलते हैं, लेकिन इन पर कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ता, ना आपके धुलाई का, ना साबुन का, ना ही लाइट का, ठीक है। इसलिए यह आवश्यक नहीं कि सब रंगीन कार्बनिक पदार्थ रंजक हो, लेकिन ये बात ध्यान रखने वाली कि जो आ, हम नहीं कह सकते कि सभी जो आपके रंगीन कार्बनिक पदार्थ हैं वो सब डाई हो या रंजक हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कह रहा है इसलिए यह आवश्यक नहीं है कि सभी आपके रंगीन पदार्थ कैसे हो, डाई हो, ठीक है, तो ये कोई जरूरी नहीं है। जैसे पिक्रिक अम्ल, क्या पिक्रिक अम्ल तथा ट्राइनाइट्रोटोलुइन दोनों ही पीले पदार्थ हैं। अब यहाँ पर पिक्रिक अम्ल और ट्राइनाइट्रोटोलुइन दोनों लग, लगभग सेम ही संरचना होती है, बस थोड़ा अंतर होता है। कह रहा दोनों ही कैसे हैं, पीले पदार्थ हैं, ठीक है। पिक्रिक अम्ल और ट्राइनाइट्रोटोलुइन दोनों कैसे हैं आपके, पीले रंग के होते हैं, परंतु इनमें पहला यौगिक वस्त्र के साथ चिपक जाता है। पहला यौगिक क्या है आपका, पिक्रिक एसिड, जो कि क्या है आपका, कह रहा है वस्त्र के साथ चिपक जाता है, इसलिए रंजक कहलाता है। भाई वस्त्र के साथ चिपक जाता है इसलिए क्या कहलाता है, रंजक कहलाता है, ठीक है। रंजक हमारे क्या होते हैं भाई, जो आप कपड़ों को रंग दें, ठीक है, आसानी से छुटे नहीं, प्रकाश का उन पर कोई इफेक्ट ना पड़े, साबुन से धोने पर भी वो ना छुटे, तो क्या कह रहा है, इसलिए रंजक कहलाता है आपका कौन, पिक्रिक एसिड। कह रहा है जबकि द्वितीय पदार्थ कौन सा, द्वितीय पदार्थ वस्त्र के साथ स्थिर नहीं रहता, अतः यह रंजक नहीं है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन जो कि वस्त्र के साथ जो कैसा है, ये स्थिर नहीं रहता। कलर कैसा, कलर तो इसका पीला है, अगर आप इसमें वस्त्र डाल दोगे ट्राइनाइट्रोटोलुइन में तो ये कुछ समय के लिए वस्त्र को पीला कर दे कर देगा, लेकिन ये वस्त्र के साथ स्थिर नहीं रहेगा। अगर आप पानी में धुलोगे साबुन के साथ में तो क्या हो जाएगा, ये आसानी से छुट जाएगा, ठीक है। ये दृढ़ता पूर्वक जो है कपड़े से नहीं चिपकता है, ठीक है। आपका दूसरा पदार्थ कौन सा है, ट्राइनाइट्रोटोलुइन, कलर तो इसका पीला होता है। नेक्स्ट इसके बाद कह रहा है अठारह सौ छिहत्तर, इन 1876, 1876 में ऑटोविट ने रंजकों के सिद्धांत को स्पष्ट रूप से समझाया। अब कौन आ गए आपके, ऑटोविट, ठीक है। ऑटोविट इन्हीं का था, अभी हमने देखा था बिट, बिट्स थ्योरी।
ठीक है, तो यही तो आपका ऑटो बिट, ठीक है, बिट्स थ्योरी के नाम से जिसे हम जानते हैं। तो कि कब 1876 में इन्होंने रंजकों के सिद्धांत को स्पष्ट रूप से समझाया और क्या कहा कि इसमें निम्न अभिगृहीत या निम्न गुण जो है इसमें होने चाहिए। नंबर एक कह रहा है कि कार्बनिक पदार्थ का रंग chromophore के कारण होता है। सही बात है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि chromophore की उपस्थिति के कारण ही इनका जो है कलर होता है। ये chromophore बहुबंधित समूह होते हैं। कैसे होते हैं आपके, हमने अभी पढ़ा था असंतृप्त समूह होते हैं। कैसे होते हैं? असंतृप्त या अनसैचुरेटेड। ये कैसे होते हैं आपके? असंतृप्त या अनसैचुरेटेड, बहुबंधित, यानी कि इनमें दो या दो से अधिक बंध मिलेंगे आपको, ठीक है, तो उनको कहते हैं मल्टी बॉन्डेड ग्रुप। जैसे अगर हम बात करें कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड बना हुआ है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में आपका डबल बॉन्ड यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है, तो ये कैसा हो गया? बहुबंधित हो गया, जो कि आपका क्या होगा? नाइट्रोसो समूह होगा। क्या होगा ये आपका? ये आपका हो जाएगा नाइट्रोसो समूह, ठीक है। तो ये नाइट्रोजन और का ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है, तो ये आपका कैसा हो जाएगा? नाइट्रोसो समूह, यानी कि एनओ, ठीक है, क्या है ये? एनओ, ठीक है, नाइट्रोसो समूह इसको कहते हैं। दूसरा क्या है भाई, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में क्या है? डबल बॉन्ड, और एक बॉन्ड क्या है ऑक्सीजन के बीच में। ये जो बॉन्ड बन रहा है ये नाइट्रोजन के लोन पेयर द्वारा बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बॉन्ड बन रहा है ये नाइट्रोजन के पे जो लोन पेयर रहते हैं वो अपना दोनों लोन पेयर ऑक्सीजन के साथ में बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट कर रहा है, ठीक है। तो इस पर लोन पेयर अब नहीं रहेंगे, तो ये आपका ग्रुप कैसा कहलाएगा? नाइट्रो ग्रुप, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? NO2, nitro group. Next अगर हम बात करें तो ये जो आपका N2 group होता है इसको कहते हैं एजो समूह। क्या कहते हैं? एजो, जिसमें नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में आपका डबल बॉन्ड देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है पैराक्विनोनाइड समूह। ये क्या होता है आपका? पैराक्विनोनाइड, यानी कि दोनों आमने सामने पोजीशन पे आपका डबल बॉन्ड बना रहेगा कार्बन से, ठीक है। इस वाले कार्बन पे भी डबल बॉन्ड और इस वाले कार्बन पे भी डबल बॉन्ड, तो क्या हो जाएगा? पैराक्विनोनाइड समूह, ठीक है, पैराक्विनोनाइड समूह। तो इनके कारण ही जो है कलर होता है किसी पदार्थ का। कह रहा है ऐसे कार्बनिक पदार्थ जिनमें chromophore होता है, वो सभी कार्बनिक पदार्थ जिनमें क्या होता है आपका chromophore होता है, इन्हें Chromogen कहते हैं। क्या कहते हैं? Chromogen कहते हैं, अर्थात रंग उत्पादक कहते हैं, ठीक है। तो वे सभी पदार्थ जिनमें आपका chromophore प्रेजेंट होता है क्या कहलाते हैं आपके? Chromogen या रंग उत्पादक। क्या कहते हैं? रंग उत्पादक, यानी कि रंग का उत्पादन करते हैं, ठीक है। एकल तथा द्वितीयक बंध का संयुग्मन भी पदार्थ को Chromogen बनाने में सहायक होता है। अब देखो अभी हमने देखा था एकल तथा द्वितीयक बंध का संयुग्मन, जो कंजुगेशन होता है आपका सिंगल और डबल बॉन्ड का, वो भी क्या करता है? पदार्थ को Chromogen बनाने में सहायता करता है। अभी Chromogen बनाने में क्या करता है? सहायता करता है, ठीक है। Chromogen में क्या होता है आपका? डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। कैसा बॉन्ड होता है आपका? डबल बॉन्ड होता है।
दूसरे के अगर हम बात करें तो यहाँ पर सेकंड कह रहा है रंजक का स्थायी स्थायीकरण गुण अणु में उपस्थित निश्चित अम्ल तथा क्षारीय समूहों के कारण होता है। अब जो आपका रंजक है उसका स्थायीकरण गुण, ठीक है, कैसा परमानेंट उसका जो प्रॉपर्टीज होती है अणु में वो किसके कारण होती है, उसमें उपस्थित निश्चित अम्ल, क्या निश्चित एसिड, और आपका क्या होगा बेस, बेसिक ग्रुप समूहों के कारण होती है। जो उसमें आपका एसिडिक और बेसिक ग्रुप होते हैं आपके किसी पदार्थ में, उसी के कारण क्या होता है इसका स्थायीकरण होता है, ठीक है। ये गुण है किसका, रंजक का। कह रहा है ये समूह रंजक को वस्त्र के साथ स्थायीकरण में सहायता करते हैं। क्या करते हैं, इनका काम क्या होता है, रंजक को वस्त्र के साथ स्थायीकरण में सहायता करते हैं, मतलब ये वस्त्र के साथ में क्या कहते हैं, चिपके रहते हैं दृढ़ता पूर्वक, ठीक है। कह रहा है इन समूहों को Auxochrome कहते हैं। क्या कहते हैं अब इनको, ये आपके क्या कहलाते हैं, Auxochrome समूह कहलाते हैं, ठीक है। एसिडिक हो सकते हैं आपके, बेसिक हो सकते हैं। जैसे नाइट्रोबेंजीन से हल्के पीले रंग का स्थायीकरण उत्पन्न हो जाता है और रंग भी नारंगी हो जाता है। कुछ Auxochrome निम्न है। आप देखो यहाँ पर कह रहा है कि आपका जो नाइट्रोबेंजीन होता है, क्या होता है, नाइट्रोबेंजीन से हल्के पीले रंग का स्थायीकरण हो जाता है, ठीक है। हल्का पीला रंग जो है कपड़ों पर लग जाता है, ठीक है। और कह रहा है और रंग भी नारंगी हो जाएगा। अब और रंग कैसा हो जाएगा, इसका रंग भी आपका कैसा हो जाएगा, नारंगी हो जाएगा। कुछ Auxochrome आपको नीचे दे रखे हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे ओ एच हो गया आपका, C double O H, S O three H, N H two, N H R और एन आर टू। तो ये आपके कुछ Auxochrome है जो कि आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ये हो गए आपके Auxochrome. नेक्स्ट पूछ रहा है बिट के अनुसार, बिट आपके क्या थे, बिट कह रहा है बिट के अनुसार रंजक को निम्न प्रकार से प्रकट करते हैं। बिट ने बताया था कि रंजकों को हम इस तरह से प्रकट कर सकते हैं। तो रंजक क्या होता है, रंजक इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, Chromogen प्लस Auxochrome, यानी कि जो रंजक होता है आपका वो Chromogen और Auxochrome इन दोनों का मिक्सचर होता है। क्या होता है, Chromogen और Auxochrome इन दोनों का क्या होता है, मिक्सचर होता है, ठीक है, ठीक है। Chromogen और Auxochrome इन दोनों को अगर आप मिला दोगे तो क्या होगा, तो जो आपका पदार्थ या उत्पाद बनेगा वो आपका क्या कहलाएगा, रंजक या डाई कहलाएगा, ठीक है। पिक्रिक अम्ल के उदाहरण से यह स्पष्ट हो जाएगा Chromogen ट्राईनाइट्रोबेंजीन के रूप में है जो पीले रंग का होता है, ठीक है। अब आपका किससे सिद्ध हो जाएगा, पिक्रिक अम्ल, ठीक है। पिक्रिक अम्ल आपका क्या बताएगा, तो पिक्रिक रंग से कह रहा है Chromogen नाइट्रोबेंजीन के रूप में जो पीले रंग का होता है, ठीक है, किससे? पिक्रिक अम्ल। अभी हम देखेंगे कि पिक्रिक एसिड आपका क्या होता है। कह रहा है इससे यह स्पष्ट हो जाएगा कि इससे पिक्रिक एसिड से Chromogen ट्राई नाइट्रोबेंजीन के रूप में है जो पीले रंग का होता है। Chromogen आपका कैसा है? ट्राई नाइट्रोबेंजीन के रूप में है, ठीक है। Chromogen की बात यहाँ पर कर रहा है, ये किसकी बात है? पिक्रिक एसिड से, ठीक है। पिक्रिक एसिड से आपका ये कंफर्म हो जाएगा कि जो Chromogen है वो ट्राई नाइट्रोबेंजीन के रूप में है जो पीले रंग का होता है। कलर कैसा होता है इसका? पीला रंग होता है। इसके अलावा इसमें OH समूह कैसा? आपका हाइड्रोक्सिल समूह ऑक्सोक्रोमिक समूह के रूप में उपस्थित रहता है। भाई ध्यान रखना, ऑक्सोक्रोमिक समूह के रूप में आपका कौन प्रेजेंट रहता है? भाई OH ग्रुप। क्या OH ग्रुप रहता है आपका ऑक्सोक्रोमिक समूह के रूप में, जो कि क्या करता है, इसको कलर प्रदान करता है। अब हम देखते हैं कि आपका ट्राइनाइट्रोटोलुइन और, और आपका पिक्रिक एसिड ये क्या है। तो अगर हम बात करें ये जो आपका बना हुआ है ये क्या है आपका बेंजीन। क्या है आपका बेंजीन। तो one two three four five six, sorry one two three four five और सिक्स, तो क्या हो जाएगा two comma four comma six. क्या हो जाएगा two comma four comma six, tri nitro tri nitro benzene, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा two four six tri nitro benzene, जो कि क्या है आपका एक Chromogen है। क्या है आपका Chromogen है, ठीक है। पिक्रिक एसिड की बात करें तो यहीं पर इसी को हम पिक्रिक एसिड भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ये भी आपका पिक्रिक एसिड होता है, ठीक है, ट्राइनाइट्रोबेंजीन। दूसरा अगर हम बात करें ट्राइनाइट्रोबेंजीन तो है, लेकिन इस पर क्या लगा हुआ है, एक आपका OH ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं ऑक्सोक्रोमिक समूह। क्या है आपका ऑक्सोक्रोमिक समूह। अब ये जो ऑक्सोक्रोमिक समूह आपका लगा है इसी के कारण जो आपका TNT है, ट्राइनाइट्रोटोलुइन है, ट्राई सॉरी टी ट्राइनाइट्रोबेंजीन है, इसका कलर कैसा हो जाएगा पीले रंग का, और ये अब आपका कैसा हो जाएगा रंजक की तरह कार्य करने लगेगा, ठीक है। किसकी वजह से? OH ग्रुप जो लगा हुआ आपका ऑक्सोक्रोमिक समूह, अब ये यहाँ पर किसकी तरह काम करेगा, Auxochrome की तरह काम करेगा। और जो आपका ट्राई नाइट्रो, ठीक है, two three four five six one two comma four comma six, ठीक है, ट्राई नाइट्रो बेंजीन। अब ये क्या हो गया आपका पिक्रिक एसिड है, ये भी पिक्रिक एसिड, ठीक है, लेकिन इसमें क्या आपका OH दे रखा है, तो OH आपका ऑक्सोक्रोमिक समूह की तरह काम करेगा, जो कि जिसका कार्य क्या होता है किसी कार्बनिक पदार्थ को रंग प्रदान करना, ठीक है, इसकी उपस्थिति के जो ऑक्सोक्रोम समूह होते हैं उनकी उपस्थिति के कारण ही रंग होता है, ठीक है। तो अम्ल कैसा हो जाएगा, इसका रंग कैसा हो जाएगा, पीला हो जाएगा, ठीक है, कैसा हो जाएगा भाई, पीला हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो था रंजक वाला, ठीक है। अभी हमने देखा था कि रंजक आपके क्या होते हैं, निम्न पर टिप्पणी भी हमने पढ़ी थी जिसमें पढ़ा था chromophore, Auxochrome आपका क्या होता है।
Auxochrome क्या होता है और Chromogen क्या होता है। उसके बाद हमने रंग और संरचना पर बात की थी, ठीक है। और इसमें सिद्धांत पढ़ा था हमने बिट का सिद्धांत, क्या पढ़ा था वह बिट का सिद्धांत पढ़ा था, ठीक है। तो आई होप कि आपको जो है रंजक समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को लाइक शेयर कर दें, अपने साथियों तक पहुंचा दें। जो भी आपका साथी है Bsc 2nd semester की तैयारी कर रहा है या प्रिपरेशन कर रहा है, उसमें पढ़ रहा है, तो आप उसकी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक। और यदि आपको बहुत ज़्यादा मटेरियल चाहिए तो इसकी एक साइट है W W dot Paper Hacker dot in पर जाकर आप सर्च करोगे तो वहाँ से आपको बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। आपको वहाँ से पीडीएफ मिल जाएंगी, वीडियो के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे बने हुए, ठीक है। और किसी भी वीडियो का पीडीएफ पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से, ठीक है। और इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। पीडीएफ फॉर्म का लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video.